अब हम लोग पढ़ेंगे Euclid division lemma. Euclid division lemma को एक और नाम से जानते हैं division algorithm. Division algorithm जिसे हम लोग हिंदी में कहते हैं euclid विभाजन प्रमेयिका या भाग algorithm. ये क्या होते हैं? ये टर्म euclid division lema को जानने से पहले हमें दो टर्म और जानना पड़ेगा जो इसी से रिलेटेड है। पहला टर्म है algorithm क्या होता है, algorithm, और दूसरा टर्म है lema. तो हम लोग एक एक करके दोनों टर्म देखते हैं। पहला टर्म हम लोग देख रहे हैं algorithm. Algorithm क्या होता है? तो algorithm होता है, algorithm एक सुपरिभाषित चरणबद्ध तरीके की एक प्रकार की श्रृंखला होती है। algorithm सुपरिभाषित चरणबद्ध तरीके की एक श्रृंखला होती है जिसकी मदद से जिसकी मदद से एक विशेष प्रकार के समस्याओं को, एक विशेष प्रकार के प्रॉब्लम, क्वेश्चन, प्रश्न को सॉल्व करने के लिए, हल करने के लिए एक विशेष प्रक्रिया प्रदान करता है, उसे algorithm कहते हैं। उसे algorithm कहते हैं। देखिए, algorithm is a well defined, algorithm is a well defined step which gives a procedure for solving a special type of problem, which gives a procedure, which gives a procedure for solving a special types of problem. तो ये होता है algorithm. तो algorithm एक ऑलरेडी एक वेल डिफाइंड सीरीज होता है जिसकी हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, एक, एक विशेष प्रकार की प्रॉब्लम यानी स्पेशल टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग algorithm का यूज करते हैं। तो ये आपका टर्म हो गया algorithm. और दूसरा टर्म है lema. ये lema क्या होता है? Lemma is a proven statement which is use for proving the another statement. Lemma जो होता है एक प्रूव किया हुआ सत्यापित स्टेटमेंट होता है जिसकी सहायता से कोई दूसरा स्टेटमेंट को सॉल्व किया जाता है। ठीक है, ये दोनों आपके टर्म हो गए और इसका डिफिनीशन हो गया, और lema algorithm भी देख लिए और lema भी देख लिए कि lema एक क्या होता है, प्रूवन स्टेटमेंट होता है जिसके मदद से हम लोग कोई दूसरा स्टेटमेंट जो होता है उसे सॉल्व करते हैं, इसके मदद से सॉल्व करते हैं। अब हम लोग आते हैं अपने मेन टॉपिक जो है Euclid division lemma. Euclid division lemma यानी Euclid विभाजन प्रमेयिका या भाग algorithm के टर्म पे अब हम अब हम लोग आ रहे हैं। तो Euclid Division Lema जो होता है, कोई भी आपका दो Positive Integer, कोई भी आपका दो Positive Integers के बीच में ये रिलेशन बताता है कि किसी भी दो Positive Integer, यानी Positive Integer हो गया ए और बी, ए और बी के बीच में कोई एक जो क्यू और आर, एक क्यू और आर एक यूनिक नंबर प्रेजेंट रहता है। ये इसके बीच में बताता है कि कोई भी आपका जो Positive Integer हो गया ए और बी के बीच में किसी भी Positive Integer में क्यू और आर प्रेजेंट रहता है। ये इसको बताता है कि ये प्रेजेंट रहती है, कैसे प्रेजेंट रहता है ये हम लोग जानेंगे। तो इसके लिए एक इसका जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है A equal to B into Q plus R, ये बताता है। और आर का जो है रेंज, आर की जो क्षमता है वो बताता है, वो होता है जीरो से बी तक। आर की जो क्षमता है वो कहाँ से कहाँ तक रह सकती है, आर की जो क्षमता है वो कहाँ से कहाँ तक रह सकती है, जीरो से आर और बी, यानी आर की जो वैल्यू है जीरो से बी के बीच में रह सकती है और जीरो के बराबर भी हो सकती है, लेकिन बी के बराबर नहीं हो सकती है। तो ये आपका होता है, ये कोई भी आपका जो पो-, दो Positive Integer ए और बी दिया रहे तो आपको Positive Integer ना पता रहे कि क्या होता है। Positive Integer मतलब धनात्मक पूर्णांक किसे कहते हैं, तो आप वीडियो के डिस-, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है या आई बटन पे यहाँ पे आप क्लिक करके आप Positive Integer क्या होते हैं उसे जान सकते हैं। तो अब हम लोग आ रहे हैं अपने टॉपिक पे, Euclid Division Lema, यानी A equal to B into Q plus R, और इसका जो आर का रेंज है यहाँ तक ये होता है। ये Euclid Division Lema रिलेशन बताता है। इसको चलिए एक एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाते हैं कि ये क्या होता है। मान लीजिए कोई भी आपका दो नंबर दिया रहे, दो Positive Integers दिया रहे, टेन और सेवन, ये दो Positive Integers दिए रहे, तो इनमें रिलेशन कैसे बताएंगे? आपको तो पता है क्यू और आर इसमें प्रेजेंट है, तो क्यू और आर को कैसे पता करते हैं वो आप देख लीजिए।
इसे देखने के लिए एक और इसे सिंपल मेथड आपको बताते हैं। आपने बचपन में पढ़ा होगा DIVIDE, यानी भाग पढ़े होंगे कि भाग कैसे देते हैं और उसको कैसे हम लोग चेक करते हैं खुद से ही कि ये सही है या गलत है। इसे हमें बचपन में हमारे शिक्षक या हमारे टीचर ने सिखाया था कि ये तुम भाग बना लो और इसको कैसे अब खुद से चेक करोगे कि ये सही है या गलत। वही मेथड से मैं यहाँ भी, तो मान लीजिए दस और सात, यानी दस में सात से भाग देना है तो क्या करते हैं हम लोग, seven ten, one time seven three, ये आ गया। ये तो हम लोग सिंपल भाग कर दिए, भाग दे दिए। तो अब क्या करना है, हमें चेक करना है इस ये मेरा भाग सही हुआ है नहीं। इसके लिए क्या करें, टेन, ये टेन इक्वल टू सेवन, इससे इससे मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई का जो प्रोडक्ट आएगा वो इसमें ऐड कर लेंगे। तो seven into one plus three, तो हमारा राइट हैंड साइड यानी दायां भाग क्या आ गया, seven plus three equal to ten. इससे पता चलता है कि L H S equal to R H S. तो हम लोग खुद से चेक कर लेते थे कि ये मेरा जो भाग है, जो भाग दिए हैं वो सही है। Euclid division lema भी उसी से रिलेटेड है। अब इसमें देखिए क्या करते हैं, इसमें भाग दिए, ये दो Positive Integer था, तो ten equal to seven into one, यानी सेवन वन टाइम्स, यानी seven one times plus three इसके बराबर होगा। अब इसको ए और बी से रिलेट कर दीजिए, ये हो गया ए और ये हो गया B, A equal to B into Q plus R, ये आप देख लिए। और यहाँ पे ए बराबर टेन, बी बराबर सेवन, क्यू बराबर वन, आर बराबर थ्री। अभी देखिए आर remainder जो था मेरा थ्री आ गया, क्यू क्वेश्चन था ये वन आ गया, ये था डिवाइजर बी और ये आपका सेवन, ये था ए डिवाइडेंड, ये आपका टेन। ये उसी से रिलेटेड है, केवल इसका नाम यहाँ पे हम लोग ये पढ़ रहे हैं कि ये Euclid division lema होता क्या है।
मुझे लगता है कि आप लोगों को Euclid Division Lema अच्छे से समझ में आ गया हो। अब हम लोग Euclid Division Lema के बाद अब हम लोग पढ़ेंगे Euclid Division Lema के Euclid Division Lema के हेल्प से highest common factor यानी HCF को कैसे सॉल्व किया जाता है, कैसे बनाते हैं, ये हम लोग अगले वीडियो में जानेंगे। Okay, thank you.